दोस्तों मेरा नाम है संजय और बेसिकली आज के वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूं कि आप यूज कर रहे हो Redmi Note ten Pro या तो Redmi Note ten Pro Max mobile और उसमें आपको एक प्रॉब्लम आ रहा है कि आपको कोई कॉल करता है तो वहाँ पे आपका जो कॉल स्क्रीन है शो नहीं होता या तो आपका कॉल स्क्रीन फुल स्क्रीन में शो नहीं हो पाता है। तो इसके पीछे बहुत सारा वीडियो तो बना हुआ है यूट्यूब पे, ऑलरेडी बहुत सारा वीडियो है, लेकिन आपको उसमें सही जानकारी नहीं मिल रहा है और आप लोगों को प्रॉब्लम आ रहा है। वो सारे सेटिंग्स को करने के बाद में भी फिर भी आपको प्रॉब्लम आ रहा है। तो इस वीडियो को आपको पूरा ध्यान से देखना है। मैं इस वीडियो में आपको बहुत सारे सेटिंग्स बताने वाला हूँ जिसको अगर आप फॉलो करते हो तो आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा आपके Redmi Note ten Pro या तो Redmi Note ten Pro Max mobile में। तो वीडियो के साथ बने रहिए, वीडियो बहुत ही नॉलेजेबल है। अगर आपके साथ ये प्रॉब्लम है या तो अगर आप यूज कर रहे हो तो फ्यूचर में क्या पता आपके साथ ये प्रॉब्लम आ जाए, तो इस वीडियो को ध्यान से देख लीजिए, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आगे भी आपको इस टाइप का इंटरेस्टिंग वीडियो सब देखने को मिलता रहेगा। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स आपको सबसे पहले अपने मोबाइल के सेटिंग्स को ओपन कर लेना है और सेटिंग्स को ओपन करने के बाद में यहाँ पे स्क्रॉल करना है तो एक ऑप्शन आपको मिलता है यहाँ पे नोटिफिकेशंस का। तो सिंपली आपको नोटिफिकेशंस पे क्लिक करना है और यहाँ पे क्लिक करने के बाद में स्क्रॉल करना है तो यहाँ पे आपको एप्लीकेशन सब देखने को मिल जाएगा जहाँ से इसका एप्लीकेशन का नोटिफिकेशन ऑन ऑफ कर सकते हो। तो बेसिकली यहाँ पे स्क्रॉल करके नीचे आना है, नीचे आना आपको यहाँ पे एक ढूंढना है, आपको मैं दिखा दूँ कि कौन सा यहाँ पे आपको ढूंढना है। तो स्क्रॉल करके भी नीचे आ रहा हूँ, यहाँ पे कॉन्टैक्ट्स एंड डायलर का एक ऑप्शन मिलता है, ऐप मिलता है, इसको आपको ओपन करना है यहाँ से, ठीक है, और ऑन ऑफ नहीं करना है, वहाँ से इसको ओपन करना है। तो जैसे ही इस पर क्लिक करोगे यहाँ पे कॉन्टैक्ट एंड डायलर पे तो ओपन हो जाएगा और यहाँ से इसका शो नोटिफिकेशन जो है ऑन है, इसको ऑन ही रखना है। और यहाँ पे फ्लोटिंग नोटिफिकेशन का एक ऑप्शन है, इसको भी ऑन कर देना, ठीक है। लेकिन अभी बहुत सारा सेटिंग्स है, इसको आप देखते रहिए, वीडियो को देखते रहिए, क्योंकि आपका ये प्रॉब्लम बहुत ही बिगेस्ट है। अगर आप इस वीडियो को देखते हो तो आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो सबसे पहले यहाँ पे फ्लोटिंग नोटिफिकेशन को आपको ऑन कर देना है, फिर आपको बैक आना है। बैक आने के बाद में आपको स्क्रॉल करके फिर से नीचे आना है और यहाँ पे एक ऐप्स का सेक्शन मिलता है, आपको सिंपली ऐप्स के सेक्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा मैनेज ऐप्स का। तो यहाँ पे मैनेज ऐप्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे क्लिक करने के बाद में सबसे पहले आपको थ्री डॉट का एक ऊपर ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक करके यहाँ से ये इस टाइप से आपको ऑप्शन मिलेगा शो ऑल ऐप्स का। तो सिंपली आपको शो ऑल ऐप्स पे क्लिक करना है तो यहाँ पे सारा एप्लीकेशन आपको देखने को मिल जाएगा। तो सिंपली आपको यहाँ पे एक सर्च बॉक्स मिलता है, सर्च बॉक्स पे क्लिक करके यहाँ पे आपको सर्च करना है पहले सबसे पहले फ़ोन, ठीक है, सबसे पहले फ़ोन आपको सर्च करना है, उसके बाद भी और सारा सेटिंग है मैं आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले फ़ोन आपको सर्च करना है और ऊपर में आपको एक ऑप्शन मिलता है फ़ोन एंड मैसेजिंग, तो इस पर क्लिक करना है और इस पर क्लिक करने के बाद में यहाँ पे नोटिफिकेशन का ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक करके इसको जो है यहाँ से ऑन ही रखना है, ये ऑन ही होगा। इसका भी फ्लोटिंग नोटिफिकेशन जो है सेकंड नंबर पर, इसको भी ऑन करना है। अगर आपके फ़ोन में ऑफ होगा तो इसको ऑन करना है और स्क्रॉल करके नीचे आना है, यहाँ पे देख लेना कि कौन कौन सा नोटिफिकेशन आपके फ़ोन में बंद है, उसको ऑन कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पे लॉक स्क्रीन नोटिफिकेशन ही है, ऑन है तो इसको भी आप ऑन कर लीजिए, लॉक स्क्रीन पे भी आपको देखने को मिलेगा। फिर आपको बैक आना है, उसके बाद आपको यहाँ पे सेकंड नंबर पे मिलता है फ़ोन सर्विस, तो इस फ़ोन सर्विस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और इस पर क्लिक करने के बाद में फिर से आपको नोटिफिकेशन का एक ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक करना है और इसका भी यहाँ से फ्लोटिंग नोटिफिकेशन ये ऑफ होगा, इसको ऑन कर देना है। उसके बाद यहाँ पे स्क्रॉल करके नीचे आना है तो बहुत सारा ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाता है। तो सिंपली आपको यहाँ पे चेक कर लेना है कौन कौन सा नोटिफिकेशन आपके फ़ोन में बंद है, उसको ऑन कर देना है। यहाँ पे एक अलर्ट्स का ऑप्शन है, इस पर भी क्लिक करना है और इसका जो है शो नोटिफिकेशन इसको ऑन कर देना है, ठीक है। और ये फ्लोटिंग नोटिफिकेशन इसको भी ऑन कर देना है। फिर आपको यहाँ से बैक आना है। बैक आने के बाद में आपको यहाँ से फिर से एक ऑप्शन मिलता है फ़ोन का, सिंपली इस फ़ोन पे क्लिक करना है और फ़ोन पे क्लिक करने के बाद में फिर से यहाँ पे एक नोटिफिकेशन का ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक करना है और इस पर क्लिक करने के बाद में यहाँ से भी इस फ्लोटिंग नोटिफिकेशन को ऑन कर देना है और यहाँ भी आपको चेक करना है कि क्या क्या ऑप्शन मिल रहा है। तो सिंपली इस फ़ोन पर फिर नीचे क्लिक करना है और यहाँ से भी इसको देखना है तो फ्लोटिंग नोटिफिकेशन को ऑन कर देना है। फिर आपको यहाँ से बैक आना है। बैक आने के बाद में फ्रेंड्स आपको यहाँ पे चेक करना है कि क्या क्या ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है। तो फिर यहाँ पे आपको कुछ नहीं मिल रहा है। फिर आपको यहाँ पे सर्च बॉक्स में टाइप करना है कॉल मैनेजमेंट, ठीक है। जैसे कॉल मैनेजमेंट यहाँ पे डालोगे तो सबसे ऊपर में ही कॉल मैनेजमेंट का एक ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना है और इस पर क्लिक करने के बाद में फ्रेंड्स यहाँ पे स्क्रॉल करना है तो एक ऑप्शन यहाँ पे मिलेगा फुल स्क्रीन मोड, तो इसको भी ऑन कर दीजिएगा, तब जाकर के आपका ये प्रॉब्लम शायद सॉल्व हो पाएगा। और यहाँ पे एक नोटिफिकेशन का फिर से ऑप्शन मिलता है, इसे भी क्लिक करके इस सारे नोटिफिकेशन को ऑन कर देना है। जैसे कि ये फ्लोटिंग नोटिफिकेशन है, इसका भी ऑन कर देना है। इतना करने के बाद में यहाँ पे एक नीचे इनकमिंग कॉल्स का ऑप्शन मिलता है, इसे भी क्लिक करना है और इसका भी फ्लोटिंग नोटिफिकेशन ऑन कर देना है। चाहो तो आप वाइब्रेशन मोड में भी डाल सकते हो। इतना करने के बाद में आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। जितना कुछ मैं आपको बताया हूँ, अगर आपको समझ में नहीं आया तो फिर से एक बार वीडियो को देख लीजिए और इस वीडियो को देखने के बाद अपने फ़ोन में करिए, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो वीडियो अगर अच्छा लगा हो, पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिए। अगर आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ हो तो आप मुझे नीचे कॉमेंट करके जरूर से बताइएगा, मैं आपके लिए नेक्स्ट वीडियो जरूर से बना दूंगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब करिए, तो अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, वंदे मातरम।